माई ब्लॉग मेरी अत्रा के सभी सहयातियों को पीके पधिक का हार्दिक नमशकार मित्रो मोवाइल फोन से होने वाले नुकसान क्या-क्या है फाइदे तो आप जानते ही हैं लेकिन इसे हमारे शरीर को क्या-क्या नुकसान होते हैं इस पर एक बहुत ही महत्तुपूर जानकारी एक वीडियो के माध्यम से जो सरकार के दोरा जारी एक गाइडलाइन है वो मैं लेके आया हूँ प्लीज इसको ध्यान से सुने और जीवन में उतारे सोचिए सरकार गाइडलाइन क्यों जारी कर रही है एक सिहत का सवाल है और इसके साथ और भी जुड़े हुए पहलू है सरकार कह रही है साफधान समलकर इस्त Demail करें मॉबाइल का संबव हो मॉबाइल को अपने شरीर से दूर रखें ये खुद सरकार गाइडलाइन जारी कर रही है जारी कियें सरकार ने कान से मुबाइल को दूर रखने के लिए एरफोन या ब्लूटूथ का इस्तमाल करें कान से दूर रखें मुबाइल को अपने सिर के पास न रखें साफधान रहने की जरूरत है मुबाइल पर ज्यादा देर बात न करें ज्यादा लंबी बात न करें समल कर इस्तमाल करें मुबाइल का, बच बच कर इस्तमाल करें मुबाइल का, ये सरकार की गाइड लाइन है कि ज्यादा से ज्यादा मेसेज का इस्तमाल करें बात कम करने की कोशिश करें, अगर मेसेज से काम चलता है तो मेसेज का इस्तमाल करें स्पीकर फोन पर बात करें कान पर लगा के बात न करें स्पीकर फोन आउन करें और स्पीकर फोन आउन करके बात करें खुद सरकार कह रही है सोचिए सोचिए सरकार कह रही है जहां सिगनल अच्छा हो वहीं बात करें बात करते हुए चले नहीं सिगनल वीक होता है मुबाइल सिगनल को पकड़ने की कोशिश करता है चलते हुए मुबाइल पर बात न करें जब मुबाइल सिगनल पकड़ने की कोशिश करता है तो रेडियेशन जादा होती है खत्रा आप पर जादा होता है ये सरकार की गाइड लाइन है चश्मा पहने हो या सिर्गिला हो तब मुबाइल से बात न करें सिर्गिला हो तो मुबाइल से बात न करें ये सरकार कह रही है कॉल जब कनेक्ट हो जाए लग जाए उसके बाद ही मुबाइल या एरफोन को कान के पास लाएं जब connect हो रही हो तब signal जादा स्टॉंग होता है मॉबाईल में रेडियेशन का जादा खत्रा होता है और संबब हो तो landline का इस्तमाल करें landline में ये रेडियेशन वाले खत्रे नहीं है लियेशन मोबायल को शर्ट या पैंट की जेब में न रख्टें जेब में न रखें, मतलब शरीर के करीब न रखें, शर्ट की जेब में न रखें, पैंट की जेब में न रखें बच्चों से दूर रखें, रेडियेशन इसका खतरनाक है ریڈییشن موبائل فون کا इतना खतरना कि سرکار कह रही है कि बच्छों से मूबाइल को दूर रखें मरीजों से मूबाइल को कम से कम चेंच दूर रखें मरीज के पास नह ले जाएं मरीज को पहले ही दिगत है और रीडियेशन से और जयदा दिगत हो सकती है ये खुद सरकार की गाइड लाइन्स कह रही हैं